हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Pariksha Plus पर। मैं रमन मिश्रा आप सभी का एक बार हार्दिक स्वागत करता हूं अपने चैनल पर। दोस्तों, जहां पर मैं आपके 800 प्रश्नों की बहुप्रतीक्षित सीरीज का आज भाग 5 लेकर आया हूं आपके सामने। भाग 5 में हम फिर से डिस्कस करने वाले हैं टॉप 100 क्वेश्चंस की, जो UPSSSC exam के लेटेस्ट बेस्ड यानी 2019 के पैटर्न पर सारे के सारे क्वेश्चंस बने हैं। इसमें मैं आपसे एक क्वेश्चन के बारे में पहले चर्चा करता हूं, उससे बनने वाले क्वेश्चन के बारे में, साथ ही चारों विकल्प जो आपके हिंदी के होते हैं यानी उस प्रश्न के उन चारों विकल्पों, विकल्पों के बारे में कुछ ना कुछ जानकारी आपको जरूर देता हूं। तो दैनिक ये सीरीज है हमारी 800 प्रश्नों की, इसको लगातार आपको फॉलो करना है। और दोस्तों, जिन्होंने पिछला लेक्चर देखा है, इससे पहले 4 लेक्चर मेरे हो चुके हैं, जो नए व्यूवर्स हैं खासकर वो वीडियो सेक्शन में जाकर के जो 4 प-, इससे पहले सीरीज आ चुकी हैं उनको जरूर वॉच कर लें। और साथ ही साथ दोस्तों, एक बार हौसला अफजाई के लिए आप सभी का शुक्रिया, जिन लोगों ने पिछली बार comment के माध्यम से हमें बताया, हमारी टीम का प्रोत्साहन हुआ। ऐसे ही अच्छे अच्छे comment के माध्यम से आप मुझे मेरा, अ, जो है मोटिवेशन बनाए रखें और साथ ही साथ हमारी टीम का मोटिवेशन बनाए रखें। तो एक बार फिर से मैं रमन मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं हिंदी के बहुप्रतीक्षित सीरीज जिसका नाम है top 100 question for upcoming exam, जो आपका 24 तारीख 24 दिसंबर को है। इसको लेकर टीम Pariksha Plus आपके साथ उतरी है। तो एक बार पूरी तरीके से कंसंट्रेट हो जाएं और मैं कुछ ज़रूरी सूचनाओं के साथ आपसे आगे बढ़ने की कोशिश करूंगा। जो हमारे नए मेंबर्स हैं, न्यू व्यूवर्स हैं, इस चैनल पर पहली बार आ रहे हैं, टीम Pariksha Plus की ओर से मैं रमन मिश्रा उनका स्वागत कर रहा हूं। कुछ ज़रूरी सूचनाएं आपके लिए दोस्तों, हमारा फेसबुक का ग्रुप है आपका Pariksha Plus, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर उसे ज्वाइन करें। वहां पर तमाम एग्जाम ओरिएंटेड बहुत सारी जानकारियां हर दिन हर एडमिन पैनल के द्वारा डाली जाती है, तो इसको ज्वाइन करना आपके लिए बहुत फायदेमंद रहेगा। दूसरों, अ, दोस्तों, दूसरी चीज़, कुछ मटेरियल, अन्य डिस्कशन, इन सभी के लिए हमारा टेलीग्राम चैनल हमेशा आपके स्वागत के लिए ओपन है। तो टेलीग्राम चैनल इसी वीडियो में लिंक लगी है, इसको जाकर जरूर ज्वाइन कर लें। जो नए व्यूवर्स हैं, जो बार-बार देख रहे हैं, वो भी टेलीग्राम चैनल से जुड़ें, टेलीग्राम ग्रुप से हमारे जुड़ें, वहाँ पर डिस्कशन और अन्य मटेरियल सब कुछ उपलब्ध होते हैं। अगली बात, आप इस चैनल पर वीडियो देख रहे हैं, टीम की मेहनत को देख रहे हैं, मेरी मेहनत देख रहे हैं, तो चैनल जरूर सस-, आपको subscribe करना है। साथ ही आपके जो दोस्त हैं उनको इस सीरीज के बारे के जो भी वीडियोज हैं इसको प्लीज़ share करते रहें आप लोग थोड़ा सा, और comment के माध्यम से हमें बताते रहें, कुछ अच्छे अच्छे comment करते रहो यार, थोड़ा सा मतलब ये तो उम्मीद रहती है कि हाँ, मेरा जो मेरे द्वारा मेहनत की जा रही, टीम के द्वारा मेहनत की जा रही, क्या वो सार्थक दिशा में है, वो आपके जवाब हमें बता देते हैं और हमारा हौसला थोड़ा सा बढ़ता है, जिससे मैं थोड़ा ज़्यादा मेहनत करता हूँ। तो एक बार मैं फिर से कह रहा हूँ, रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आप लोगों से कि चैनल ज़रूर subscribe करें, बेल आइकॉन पुश कर दें, क्योंकि ये भी हिंदी जीएस की के टॉप 50 क्वेश्चंस की एक सीरीज में लाइव आऊँगा, उसको लेकर करूँगा, तो वो चीज़ें आपको नोटिफिकेशन जाए, इसलिए इसको बेल आइकॉन पुश करें और जितने दोस्तों में हो सकता है उसको इस चैनल के बारे में ज़रूर बताएं। ठीक है, बहुत सारे प्रोग्राम हैं हमारे टीम के द्वारा। बाकी अन्य जानकारियों के लिए मटेरियल संबंधी या अन्य जो कोर्सेज हम चला रहे हैं, ठीक है, उन सभी के लिए हमारी वेबसाइट Pariksha Plus dot O R G आप ज़रूर विजिट करें। देर न करते हुए मैं शुरुआत कर रहा हूँ आज के दैनिक प्रश्नों की श्रृंखला को। दोस्तों एक चीज़ और, हमारी टीम के द्वारा UPSSSC junior assistant के 10 टेस्ट सीरीज चलाई जा रही हैं, जिनमें एक आपको 10 टेस्ट सीरीज हमारे ऑनलाइन पैनल पर उपलब्ध है। साथ ही उनकी संपूर्ण व्याख्या PDF के माध्यम से आपको ऑफलाइन भी मिल जाएगी। इनके PDF के रूप में सोल्यूशन है, वीडियो के रूप में सोल्यूशन है। इसके अलावा हम अन्य मटेरियल भी आपको दे रहे हैं। सिर्फ जो आप पेमेंट कर रहे हैं उसी में मटेरियल वगैरह का अन्य कोई चार्ज हम आपसे नहीं ले रहे हैं। तो एक बार जूनियर असिस्टेंट के लिए ये 2019 के बेस्ड पर चूंकि हम लोगों ने बनाया है, तो ये टेस्ट सीरीज आप मार्केट की टेस्ट सीरीज से हमारी टेस्ट सीरीज से कंपेयर करके देख सकते हैं। ठीक है, हर क्वेश्चन आपको अलग मिलेगा। और दूसरी बात जरूरी सूचना, AHC_RO के लिए भी टेस्ट सीरीज हमारी टीम Pariksha Plus चला रही है। तो आप ये टेस्ट केवल हम 6 दे रहे हैं, एक डेमो टेस्ट है, वेबसाइट पर लॉगिन करके दे सकते। बाकी टेस्ट PDF के रूप में सोल्यूशन है, ऑनलाइन पोर्टल पर है ही है। साथ ही AHC_RO के लिए इंग्लिश, कंप्यूटर, इन सभी के नोट्स भी हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, उसके लिए कोई अलग चार्ज नहीं है। ये सब कुछ टीम Pariksha Plus आपके लिए कर रही है। कोई भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए नोट्स, नोट्स के रिगार्डिंग या आपको इस टेस्ट सीरीज के रिगार्डिंग, ये व्हाट्सएप नंबर दिए हैं 3, या इन पर कॉल करके आप पूछ सकते हैं सीधा सीधा, या टेस्ट सीरीज से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन है वो हमारी वेबसाइट Pariksha Plus dot O R G पर भी डाली गई है, वहां जाकर आप पूछ सकते हैं। तो देर ना करते हुए मैं शुरुआत करता हूं। आज भी प्रश्न बहुत अच्छे हैं, ठीक है, सारे प्रश्नों को मैंने अच्छी तरीके से संकलित किया है, टीम की मेहनत है भाई। तो चलिए शुरुआत करते हैं इन सारे प्रश्नों पर। जवाब आपको देना है, प्रश्न मैं बोलूंगा, कुछ देर का आपको मैं समय दूंगा, उसके बाद आपको उसका जवाब बोलना है, फिर मैं मेरा जो काम है वो मैं करूंगा। ठीक है, सबसे पहला प्रश्न, रसोई शब्द का तत्सम शब्द क्या है? रुक्षता, रक्तिक, रसपी, रसवती, इन चारों में से आपको बताना है कि सही विकल्प आपका क्या है। रसोई शब्द का सही तत्सम शब्द आपको चुनना है, यानी रसोई को संस्कृत में क्या बोलते हैं। जल्दी से जवाब comment करें, आपका समय ओवर हो चुका है। मैं जवाब दे रहा हूं, इसका जवाब होता है डी सही होता है, रसवती बोलते हैं रसोई को, रसोई को बोला जाता है रसवती। प्रश्न संख्या 2 आपकी स्क्रीन पर, जिजीविषा का अर्थ क्या है? ठीक है, ये अनेक शब्दों के लिए एक शब्द है। विकल्प इस प्रकार है, आय का स्रोत, जीवित रहने की इच्छा, किसी से प्रेम करना, किसी की घृणा करना। चारों में से जवाब आपके आने चाहिए भाई। जहां बैठे हो वहां comment करो, ठीक है, लिखते रहो, बोलते रहो मुंह में। आप वीडियो देख रहे हो बोलते रहो, ठीक है, वहीं बोलते रहो। आप लेटे हो, बैठे हो, कुछ भी कर रहे हो, बोलते रहो, मन में बोलते रहो। अगर ज़्यादा इच्छा है तो आप comment करते हो ला, ला जो है सबसे अंतिम में, ठीक है, कितने क्वेश्चन में से सही रहे इसका comment करो, और टीम की मेहनत कैसी लग रही है इसके बारे में भी comment करो। तो जिजीविषा का अर्थ क्या होता है? उत्तर नंबर दो, प्रश्न नंबर दो का उत्तर है बी, जीवित रहने की इच्छा। लेकिन दोस्तों अगर प्रश्न में जिजीविषा की जगह जिजीविषु आ जाए तब क्या करोगे? जवाब आपका क्या होगा? comment करो। जिजीविषु का अर्थ होता है जीने की इच्छा या जीवित रहने की इच्छा या जीने की रच, इच्छा रखने वाला व्यक्ति, जीने की इच्छा रखने वाला व्यक्ति जिजीविषु कहलाता है, और जीने की इच्छा जिजीविषा कहला, कहलाती है। तो दोनों में कंफ्यूज मत होना। प्रश्न संख्या तीन आपसे बोल रही है, निम्नलिखित अनुलोम विलोम युग्मों में से कोई एक युग्म सही नहीं है, उसी को चुनना है। विकल्प इस प्रकार हैं: अंतरंग बहिरंग, उचित अनुचित, सुख कष्ट, सुसाध्य दोषादि। इन चारों में से आपको सही विकल्प चुनना है, उसका जवाब देना है। चलिए आपकी बारी, अब आप comment करिए, बोलते रहिए, कुछ भी कर रहे हैं लेकिन इसका जवाब जरूर दो। उत्तर नंबर सी अगर देखा जाए तो इस प्रश्न का सही विकल्प है। क्यों? क्योंकि सुख का विलोम दुख होता है, कष्ट नहीं। हिंदी में शब्दों का बहुत बड़ा खेल होता है। चौथा प्रश्न आपके सामने है, सुल्टाना शब्द का विपरीतार्थक शब्द चुनिए। ठीक है, इसका विलोम क्या है? निपटना, मिटाना, पलटना, उलझाना। सुल्टाना शब्द का विलोम बताना है, ठीक है, अपोजिट चूज करना है। तो कहते नहीं मामला सुलट गया और मामला उलझ गया, तो उलझाना इसका सही विकल्प है। ठीक है, प्रश्न अच्छे हैं आगे, थोड़ा सा मैंने यहां पर आपको कुछ नॉर्मल रखे हैं आपके हौसले के लिए। इस वाक्य में अशुद्ध वाक्य का चयन करना है, चार विकल्प के रूप में मैंने डिवाइड किया है। तुष्टीकरण करने की नीति अपनाकर ना तो व्यक्ति आगे बढ़ सकता है और ना राष्ट्र ही आगे बढ़ सकता है। इन चारों में से सही विकल्प आपका क्या होगा? यानी अशुद्ध भाग ही आपका सही उत्तर है। तो बताएं, प्रश्न पढ़ें, जवाब दें, comment करें, बोलते रहें, कुछ भी करें। पांचवें का जवाब जिन्होंने चुन लिया है इसमें से क्या बताइए, पांचवें का जवाब इसमें से क्या होना चाहिए? यहां पर बी विकल्प आप जो है तुष्टिकरण ए बी विकल्प नहीं, यहां पर ए विकल्प ज्यादा उचित है। तुष्टिकरण करने की नीति अपनाकर, तुष्टिकरण का ही सब कुछ अर्थ हो जाता है, तो करने की ये जो शब्द लिखा है ये कहीं ना कहीं निरर्थक शब्द में है। तुष्टिकरण नीति अपनाकर ना तो व्यक्ति आगे बढ़ सकता है और ना ही राष्ट्र आगे बढ़ सकता है, ऐसा वाक्य ये शुद्ध होगा। लोम का विपरीतार्थक शब्द क्या है? बहुत बढ़िया प्रश्न है, ठीक है, आप बताओ, इसका जवाब आपको ही देना है। मैं विकल्प पढ़ दे रहा हूं भैया, विकल्प देख लो एक बार, ठीक है। जो लोग भी जुड़े हैं भैया वो इसका जवाब देंगे। सोपी, सृष्टि, विलोम, व्यष्टि, इन चारों में से जवाब आपको देना है कि लोम का विलोम क्या होता है।
लोम का विलोम बताओ, ठीक है। जवाब अब मैं दूं कि आप दे रहे हैं, कमेंट करते रहिए, बोलते रहिए। लोम का विलोम होता है, ठीक है, विपरीतार्थक शब्द होता है या विलोम, विलोम ही होता है। लोम का अर्थ हो, होता है शारीरिक केस, और केस कैसे होते हैं? बाल एकदम सीधे, तो शारीरिक केस का उल्टा हो जाता है विलोम, ठीक है, टेढ़ा मेढ़ा। तो इसीलिए लोम का विलोम आपका, लोम का विपरीतार्थक शब्द विलोम होता है, समझ गए ना। और इसको, इसके लिए एक उसमें जहां विलोम शब्द की व्याख्या है, तो अगर संस्कृत व्याकरण आप कभी पढ़ने जाते हैं तो वहां ऐसा मिलेगा आपको, लोम्रो विपरीतम विलोमम भवति इवः यः शब्दः सोपि विलोमः भवति उपमार्थे अयं शब्दः भवति, यानी लोम का विपरीत विलोम होता है। यहां पर यह शब्द क्या है, उपमा अर्थ में इस शब्द का प्रयोग हुआ है, इसलिए सादृश्य रूप से यही शब्द शुद्ध होगा। तो समझ गए ना, लोम्रो विपरीतम विलोमः भवति इव यः शब्दः सोपि विलोमे भवति उपमार्थे अयं शब्दः भवति, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। सात नंबर प्रश्न मैं आपकी स्क्रीन पर सामने कर रहा हूं, ठीक है, जूम कर दिया मैंने, बाकी काम आपका है, आगे पढ़िए और जवाब दीजिए। मैं प्रश्न पढ़ रहा हूं, किस वाक्य में क्रिया वर्तमान काल में है? बहुत आसान सा प्रश्न है। उसने फल खा लिए थे, मोहन जा रहा था, तुम कल आने वाले थे, मैं पटना जाऊंगा, ठीक है। इन चारों में से आपको बताना है वर्तमान काल कौन सा है। तो मोहन जा रहा है, ये वर्तमान काल का उदाहरण है, सामान्य सा मैंने प्रश्न रखा था। इनमें से कौन सा शब्द तद्भव है? दंत है कि मृत्यु है कि मत्स्य है कि कंधा है? इन चारों में से तद्भव आपको चुनना है। जवाब आपके आने चाहिए भैया, फटाफट जवाब दीजिए। मेहनत मैं भी कर रहा हूं तो मेहनत करिए, मेहनत से भागना नहीं है। सिलेक्शन अगर 24 दिसंबर लेना है तो हिंदी की ये 800 की सीरीज आपके लिए समझ लीजिए रामबाण है, ठीक है। इन 800 की सीरीज को सही से देख लिया, इनकी PDF पढ़ लिया तो इससे बाहर क्वेश्चन नहीं जाएंगे, ठीक है, क्योंकि मैं ईमानदारी से मेहनत आपके साथ कर रहा हूँ। मेहनत आपको भी पता चल रही होगी कि हाँ, इस सारे क्वेश्चंस को सेलेक्ट करने में, इनकी व्याख्या में मेहनत लग रही है, तो भाई मेहनत करो। आठवें नंबर प्रश्न का जवाब है डी, कंधा। ये तद्भव है, इसका तत्सम जो होता है स्कंद होता है, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नौवां नंबर प्रश्न आपके सामने है, कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? घृत, अतिन, दुग्ध, आंसू, इन चारों में से आपको बताना है कौन सा तत्सम नहीं है, यानी संस्कृत में उसका प्रयोग नहीं करते हैं। तो आंसू जो शब्द है इसका तत्सम होता है अश्रु, ठीक है, तो आंसू यहां पर तत्सम जो है नहीं है। मृगेंद्र का पर्याय क्या है? पर्यायवाची शब्द क्या है? अहि, कुरंग, हय, शार्दुल, चारों में से बताओ, फटाफट जवाब दो। मृगेंद्र का पर्याय शब्द क्या है? ठीक है, इसका जवाब जिन्होंने चुन लिया शार्दुल, क्योंकि मृगेंद्र बोलते हैं सिंह को या शेर को, ठीक है, सिंह को बोलते हैं, सिंह का पर्यायवाची है और शार्दूल भी सिंह को ही कहते हैं। अगले प्रश्न की ओर, नाविक का सही संधि विच्छेद बताइए। संधि से प्रश्न है, नौ धन एक, नाव धन एक, नए धन एक, नाविधन का। चारों में से जवाब फटाफट कमेंट करिए। ग्यारह नंबर का जवाब जिन्होंने पढ़ रखा है, कौन सी संधि, संधि बताओ। अयादि संधि अगर आपने पढ़ रखा है और अयादि की संधि का ये उदाहरण है तो आप करेंगे कौन सा इसमें से, चारों में से ग्यारह नंबर का जो विकल्प होगा उचित। ये अगर आपने कर दिया नौ धन एक तो क्या बन जाएगा, नाविक, क्योंकि आए आओ आए आए आओ आओ, ये चार शब्द उच्चारण में जहां मिल जाएं वहां पर आपको फट से कमेंट करना है कि यह अयादि छंद का उदाहरण है। चेहरे पर हवाइयां उड़ना मुहावरे का अर्थ क्या है? ए विकल्प कह रहा है डर से घबराना, बी कह रहा है कुरूप होना, सी कह रहा है अत्यधिक सुंदर होना, डी कह रहा है स्वास्थ्य ठीक ना होना। ठीक है, चारों में से मैं आपको फिर से जूम आउट करके दिखा रहा हूं, इन चारों में से चलो अब बताओ इनमें से कौन सा विकल्प सही है। ठीक है, विकल्प इस प्रकार है, चेहरे पर हवाइयां उड़ना, डर से घबराना, कुरूप होना, अत्यधिक सुंदर होना, स्वास्थ्य ठीक ना होना। ठीक है, किसी का चेहरा डाउन है तो इसका मतलब ये तो नहीं स्वास्थ्य ठीक ना होगा। यहाँ मुहावरे है, मुहावरे का अर्थ विशेष होता है। कोई भी व्यक्ति अगर डर से घबरा गया तो कहते हैं उसके चेहरे पर तो हवाइयां उड़ गई। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न मैं आपके सामने रख रहा हूं। अगला जो प्रश्न है ये प्रश्न है तेरह नंबर। तेरह नंबर कह रहा है, बहुत बढ़िया प्रश्न है, किस विकल्प में सभी पर्यायवाची नहीं है? प्रदीप, दीपक, दिवाली, दिया, अन्य इतर, गैर पराया, अशी खंजर, थेक, शमशीर, गृहिणी, दारा, पत्नी, अर्धांगिनी। चारों में से बताओ किसमें सारे के सारे जो युग्म दिए गए वो पर्यायवाची नहीं। तो विकल्प ए जिन्होंने ध्यान से पढ़ा वो होते हैं सही, मिलते हैं पॉइंट फाइव मार्क्स, बढ़ते हैं अगले मार्क्स की ओर, क्योंकि इसमें दिवाली पर्यायवाची दीपक का नहीं है। ये प्रश्न पूछा जा रहा है और हिंदी परिज्ञान एवं लेखन क्षमता वीडियो के सिलेबस में भी था, वहां भी हिंदी से अंग्रेजी अनुवाद, अंग्रेजी से हिंदी अनुवाद था, तो मैं पूछ रहा हूं। शिक्षक राष्ट्र निर्माता होते हैं, विकल्प देखिए, teachers are makers of nation, B विकल्प है teachers are makers are country, C है teachers are nation builders, D कह रहा है नन ऑफ द एबव। इन चारों में से सही विकल्प आपको चुनना है। सही जवाब आपका होगा C, teachers are nation builders. Okay, now next question, तरुण निम्नलिखित में से किसका अर्थ है? ठीक है, instil, juvenile, jubilant, none of these, इन चारों में से किसका अर्थ है? यानी आपको हिंदी से अंग्रेजी अनुवाद करना है। तो तरुण बोलते हैं जुवेनाइल को, ठीक है, जुवेनाइल को तरुण कहा जाता है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। मैंने यह कुर्सी सौ रुपए में खरीदी है, प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, चलिए बताइए भैया, फटाफट कमेंट करो।
इसमें त्रुटि बताना है। इस वाक्य में दोष किसका है? विशेषण का, क्रिया का, परसर्ग का, क्रिया विशेषण का। चारों में से जवाब आप comment करो फटाफट, इनमें से कौन सा जवाब सही है? तो 16 नंबर का जवाब क्या सही है? जिन्होंने विकल्प चुना सी वो होते सही। परसर्ग समझते हैं ना, परसर्ग बोलते हैं कारक को। यूपी ट्रिपल एस सी अब अपने सिलेबस में परसर्ग लिखता है। अब उपसर्ग पर, परसर्ग दिमाग लगाकर हम प्रत्यय इसको नहीं मान सकते हैं, ठीक है। परसर्ग मतलब कारक होता है। तो मैंने यह कुर्सी सौ रुपए में खरीदी है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। सत्रह नंबर आपकी स्क्रीन पर बहुत बढ़िया प्रश्न है। निम्न में दीर्घ स्वर क्या है? जिन्होंने कहीं अच्छी जगह से नहीं पढ़ा है वो इस प्रश्न को जरूर गलत करेंगे। ई, बड़ी ई, ए, आई, इन चारों में से बताओ दीर्घ स्वर कौन सा है। अब हम जो पढ़ते हैं उसमें तो ये चारों दीर्घ स्वर हैं, ठीक है। सत्रह नंबर जवाब बी विकल्प इसमें है बड़ी ई, ठीक है। बड़ी ई इसमें से दीर्घ स्वर है, बाकी आपके दीर्घ स्वर नहीं है। ये आपका ह्रस्व स्वर है। ए और ऐ आपके कौन से स्वर होते हैं? ए ऐ संयुक्त स्वर का उदाहरण। निम्न में से अंतास्थ व्यंजन कौन सा है? विकल्प दिया है गा, जा, वा और सा, इन चारों में से चूज करो भैया अंतास्थ कौन सा है। अंतास्थ होते हैं भैया चार, जिनके बारे में मैंने खूब चर्चा की है, या रा ला वा, ठीक है। इस लेक्चर को जितनी बार देख लोगे इतना ज़्यादा आपके लिए फ़ायदा दे देगा कि आप कहीं भी अगर व्याकरण की सही किताब नहीं पढ़ें फिर भी इसमें व्याकरण मैंने पूर्ण कर दिया अपने हिसाब से। निम्न में अल्पप्राण व्यंजन कौन सा है? खा, गा, घा, ठा, ठीक है। ये प्रश्न हल्के लग रहे हैं लेकिन गलत करने के चांसेस सबसे ज़्यादा इसी में हैं आपके। उन्नीस नंबर का जवाब जिन्होंने चुना है विकल्प बी, वो होते हैं सही। अब ये अल्पप्राण व्यंजन क्या होते हैं इसके बारे में इससे पहले वाली सीरीज में भी मैंने बताया था, आज भी बता रहा हूँ। इनकी संख्या बीस है, हिंदी वर्णमाला में इनकी संख्या बीस है, ठीक, समझ गए ना। हर वर्ग का प्रथम जो होता है, ठीक है, तृतीय जो होता है यानी तीसरा, और जो पांचवा पंचम वर्ण होता है ये, और साथ ही चार अंतास्थ ले लो, जो अंतास्थ व्यंजन होते हैं ये, ठीक है। तो हर वर्ग का लेंगे तो पांच वर्ग हैं, पांच गुणे तीन यानी पंद्रह यहाँ से, चार यहाँ से, और एक आपका बचता है ये अड़ा, ठीक है। इन बीस होती है इनकी संख्या अल्पप्राण व्यंजनों की। निम्न में से घोष वर्ण कौन सा है? अपनी तैयारी अच्छे से यहाँ पर रख लो। जा, का, चा, टा, इन चारों में से घोष वर्ण कौन सा है? तो बीस नंबर का जवाब आप लोग comment करें। बीस नंबर का जवाब जिन्होंने चुन लिया है जा, उनके विकल्प होते हैं सही। बाकी जिन्होंने चुना है वो निगेटिव मार्किंग के प्रावधान के अंतर्गत उनसे हम निपटेंगे। अगले प्रश्न की ओर है, ओष्ठ वर्ण कौन सा है? आ, बड़ा आ, ई, पा, इन चारों में से चुनो। ओष्ठ वर्ण यानी ओठों से किन का उच्चारण करते हैं? तो पा वर्ग का उच्चारण ओष्ठ वर्ण से होता है, ठीक है। जो वर्णमाला की मैंने नोट्स दी है उसमें बहुत ढंग से मैंने लिखा है। अगली ओर बढ़ते हैं, निम्न में योगरूढ़ शब्द कौन सा है? कुर्सी, पंकज, किताब, रेलगाड़ी। योगरूढ़ शब्द बताइए, ठीक है। योगरूढ़ शब्द के जो योगरूढ़ जो शब्द होते हैं इनमें अधिकतर बहुव्रीहि समास के उदाहरण आपको देखने को मिलते हैं।
इनमें से बताओ, पंकज जो शब्द है ये योगरूढ़ है, क्योंकि पंकज का अर्थ होता है कमल। देखो पंकज का संधि विच्छेद भी हो सकता है, पंक धन जा, ठीक है, पंक मतलब होता है कीचड़, जा मतलब होता है उगने वाला, कीचड़ में जन्म लेने वाला पंकज, तो ये रूढ़ शब्द है। कार्यालय आदेश किसके लिए निकाले गए आदेशों की सूचना है? मंत्रालय, संबंध विभाग, प्रभाग, अनुभाग या सभी विकल्प सही। चारों में से बताओ। लेटर राइटिंग बहुत जरूरी है क्योंकि लेखन क्षमता आपके सिलेबस में है, सिलेबस में इतने तो लिखा है हिंदी परिज्ञान एवं लेखन क्षमता, और यही चीज़ वीडियो में लिखी थी, तो पत्र लेखन से संबंधित सवाल बहुत होंगे। और जो लोग नए हैं उनको मैं बता दूं, चैनल पर मेरी एक वीडियो पड़ी है, अगर उस वीडियो को देख लेते हैं तो पूरा का पूरा एक कवर हो जाएगा। और टेलीग्राम चैनल पर जाइए, वहाँ मैंने बारह तेरह पेज की एक PDF शेयर की है पत्र लेखन, जो मेरे नोट्स थे उसको टाइप करवा के, तो वो पढ़ लीजिए, सब कुछ काम हो जाएगा। इसमें डी विकल्प सही है, सही पूरे के पूरे इसमें जो लिखे हैं कार्यालय आदेश जो होते हैं ये मंत्रालय मंत्रालयों के लिए निकाले जाते हैं, संबंध विभाग और वो प्रभाग में भी चलते हैं, अनुभाग में भी चलते हैं। तेईस के बाद हम बढ़ते हैं अगले विकल्प की प्रश्न की ओर। प्रश्न स्क्रीन पर आपके सामने है, छोटे संबंधियों को पत्र में संबोधन क्या लिखेंगे? चिरंजीव, पूजनीय, परम पूज्य, हितैषी। ठीक है, मैंने संबोधन से संबंधित अभी जो है अभिनिवेदन, अभिवादन, इन सब चीज़ों को मैंने उसमें PDF में जोड़ दिया है बाकायदा अंत में। ठीक है, तो यहाँ पर बताओ, छोटे संबंधियों को पत्र लिख रहे हो भाई तो चिरंजीव लिखोगे वहां पर। ठीक है, आशीर्वाद एक तरीके से होता है। अब आगे बताइए, निम्न में कौन सी देवनागरी लिपि की वर्ण ध्वनि नहीं है? ग्रीवा, मूर्धा, कंठ ध्वनि या कंठ ध्वनि या दंतोष्टि, इन चारों में से बताओ कौन सा देवनागरी लिपि का वर्ण ध्वनि नहीं है? तो ग्रीवा ध्वनि। ग्रीवा का अर्थ वैसे होती है गर्दन, तो गर्दन से कौन सी ध्वनि निकालने जा रहे हैं, ये देवनागरी लिपि में नहीं है। आधुनिक युग से पहला एकांकी, बहुत बढ़िया साहित्य से प्रश्न है, ये छांटा है मैंने। आधुनिक युग से पहला एकांकी किसे माना जाता है? बादल की मृत्यु, एक घूंट, कारवा, भोर का तारा। ये चारों की चारों, पहले आप ये समझ लो कि ये चारों एकांकी लिखी हैं, चाहे बादल की मृत्यु है, एक घूंट है, कारवा है, भोर का तारा, ये चारों एकांकी हैं। ठीक है, तो इनमें से बताओ भैया पहला एकांकी आधुनिक युग का किसको माना जाता है? फटाफट जवाब दो। 26 नंबर, साहित्य से संबंधित आज प्रश्न और वर्णमाला से संबंधित प्रश्न बहुत अच्छे अच्छे मिलेंगे आपको। तो 26 नंबर बताइए, विकल्प बी चुन लिया है तो सही है। एक घूंट जो है ये आधुनिक युग से हिंदी का प्रथम एकांकी माना जाता है। अब कुछ चीजें और डाउट यहाँ पर क्लियर कर लो अपना, वो ये है कि ये जो 26 नंबर वाले प्रश्न में मैंने पूछा है तो इसकी जो पहली एकांकी जो माना गया ये एक घूंट को माना गया। एक घूंट आपके इनके जयशंकर प्रसाद प्रसाद जी द्वारा मतलब द्वारा रचित है, ठीक है। तो ये समझ गए ना, एक घूंट ये प्रकाशित हुआ था उन्नीस सौ उनतीस की बात है, 1929 की बात है जब ये प्रकाशित हुआ था। अच्छा, एक चीज यहाँ पर और आती है, कुछ विद्वान ऐसे हैं जो भारतेंदु हरिश्चंद्र द्वारा एक नाट उस समय लिखा गया था एकांकी जिसका नाम है प्रेम योगिनी, ठीक है। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने एक जो है एकांकी लिखा जिसका नाम है प्रेम योगिनी। तो इसको कुछ विद्वान मानते हैं कि ये पहली जो है एकांकी है आधुनिक युग से, और इसका जो पब्लिकेशन रहा, प्रकाशन रहा, ये 1875 में रहा। लेकिन ज़्यादातर लोग इस मत पर सहमत हैं। तो मान लो एक घूंट नहीं मिलता है तो भारतेंदु हरिश्चंद्र की प्रेम योगिनी मिल जाए तो इसको भी टिक कर देना वहाँ, अगर एक घूंट नहीं है और एक घूंट है तो उसी को टिक करना। बाकी ये बादल की जो मृत्यु है, ठीक है, या ये जो है कारवां, कारवां अगर एकांकी के बारे में मैं बताऊं तो कारवां लिखा है भुवनेश्वर प्रसाद श्रीवास्तव ने। कारवां जो एकांकी है इसको लिखा है भुवनेश्वर प्रसाद श्रीवास्तव ने, ठीक है, समझ गए ना। कारवां ये जो विकल्प सी में लिखा है, इसको लिखने वाले हैं भुवनेश्वर प्रसाद श्रीवास्तव। अच्छा, ये बादल की मृत्यु जो एकांकी है इसको किसने लिखा, तो इसको लिखा है डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने। ये भी एकांकी के बहुत फेमस आपके राइटर हैं, रामकुमार वर्मा है इनका पूरा नाम, डॉक्टर रामकुमार वर्मा। अच्छा, भोर का तारा किसने लिखा है, तो भोर का तारा लिखा है जगदीश चंद्र माथुर, ये भी एक एकांकी है। चलो 27 नंबर प्रश्न पर बढ़ते हैं। हिंदी साहित्य का आधुनिक काल सामान्यतया कब से कब माना जाता है? 1850 ईस्वी से, 1700 से कि 1750 ईस्वी से कि 1900 ईस्वी से, ठीक है, इन चारों में से बताओ। देखो जहां तक आप लोगों ने पढ़ रखा है अगर इस चीज को तो आप 1850 बोलेंगे, ठीक है, ये भी सही है, लेकिन अगर आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार देखा जाए तो 1900 सही है, ठीक है भैया, समझ गए ना। तो मैंने यहाँ पर ऑप्शन जो विकल्प आपको दिया है, आंसर दिया है, यह 1900 मैंने दिया है, यह रामचंद्र शुक्ल के अनुसार है। बाकी 1850 ये अधिकतर विद्वान मान रहे हैं, क्योंकि आदि जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने चार काल विभा, काल विभाजन किया है उसमें कुछ विद्वान आदिकाल और वीरगाथा काल को नहीं मानते। जैसे आदिकाल की जो शुरुआत है, समझ लो यहीं पर काहे कंफ्यूजन बनी रहे, आदिकाल की जो शुरुआत मानी जाती है इनके डॉक्टर जो है इनके द्वारा, क्या नाम बताया, आचार्य रामचंद्र द्वारा, ठीक है, ये मानते हैं कि 1050 ईस्वी से लेकर के, ठीक, सन 1050 से लेकर 1375 इसका काल है। आदिकाल का दूसरा जो है इन्होंने बताया, जो भक्ति काल बीच में इन्होंने डिवाइड किया है, ठीक है, भक्ति काल का ये काल मानते हैं सन 1375 से शुरुआत मानते हैं इसकी, और इसको ले गए हैं ये 1700 तक, ठीक है, भक्ति काल को। तीसरा अगर मैं बात करूं, इसी में इन्होंने एक काल डिवीजन किया है रीति काल का, बिहारी वगैरह के जो कभी आप पढ़ते हैं, तो रीति काल को इन्होंने 1700 से लेकर के और ले गए हैं ये 1900 तक, ठीक है।
और चौथा जो है आधुनिक काल को इन्होंने संज्ञा दी है, 1900 से आज तक जो चल रहा है ये सब कुछ इन्होंने आधुनिक काल की संज्ञा दी है। तो रामचंद्र शुक्ल जी का इस तरीके से है, लेकिन अधिकतर विद्वान 1850 से जो है इसका शुरुआत मानते हैं, तो कंफ्यूजन क्लियर हो गई होगी। चलो अगला है आपके सामने, प्रत्येक प्रश्न में चार वाक्यांश दिए हैं, त्रुटिपूर्ण अंश मिलने पर जो है अगर नहीं मिल रहा है तो विकल्प डी चुनना है, मिल गया तो उस विकल्प को। किसी भी न्यायालय में दी गई गवाही जब तक वह शपथ लेकर नहीं दी गई हो तब तक अधिप्रमाणित नहीं मानी जाती है। क्या इनमें कोई गलती है भैया? अगर नहीं है तो डी चुनो और है तो उसका जवाब दो। 28 नंबर का जवाब इसमें डी होगा क्योंकि इसमें कोई गलती नहीं है। अधिप्रमाणित का मतलब समझते हो ना, अटेस्ट जो है बोलते नहीं हूँ, फॉर्म अटेस्ट कराना है ये अटेस्ट, तो अटेस्टेड का मतलब होता है अधिप्रमाणित। 29 नंबर में भी यही है, पल्स पोलियो से बचाव के लिए शिशुओं को निरोधक खुराक देना है। आगे कह रहा है सबसे सरलतम उपाय, कोई त्रुटि है या नहीं बताओ इनमें से। 29 नंबर के प्रश्न में क्या कोई त्रुटि आपको मिल रही है? ठीक है, इसमें त्रुटि है भैया किसमें, विकल्प सी में, क्योंकि यहां लिखा है सरलतम और फिर लिख दिया सबसे, सबसे और सरलतम दोनों एक साथ नहीं आएंगे। ठीक है, सरलतम उपाय है ऐसा लिख सकते हैं। 30 नंबर प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न में चार वाक्यांश दिए गए हैं। अब इन चारों में से आपको चुनना है और सही विकल्प बताना है। ठीक है, कौन सा इसमें जो है सही है, आगे इसमें होना चाहिए सही मेल का चुनाव करें, जो सही मेल है उसको आपको चुनना है। अनेक शब्दों से एक शब्द है तो इनमें वाक्यांश में जो सही मेल है वो आपका उत्तर होगा। चलो मैं पढ़ रहा हूं। आवश्यकता से अधिक बरसात अनावृष्टि, बरसात बिल्कुल ना होना अल्पवृष्टि, बहुत कम बरसात होना अतिवृष्टि, वह सूचना जो सरकार की ओर से जारी हो अधिसूचना। इन चारों में से कौन सा सही है जवाब दो। विकल्प डी जिन्होंने चुना वो सही है। इन तीनों में क्या गड़बड़ है ये देख लो। आवश्यकता से अधिक बरसात जो होती है ये अतिवृष्टि कहलाती है, और बरसात बिल्कुल ना होना ये क्या होती है, अनावृष्टि हो जाती है, और फिर बहुत कम बरसात ये अल्पवृष्टि होती है। समझ गए ना तीनों का जवाब। चलिए अब रचनाकार और उनकी रचना के साथ आपको सुमेलित करके सही विकल्प का चयन करना है। रचना, रचनाएं हैं नागमती वियोग वर्णन, फिर ब्रह्मराक्षस, झूठा सच, असाध्य वीणा, और लेखक उनके इस प्रकार हैं अज्ञेय, यशपाल, मलिक मोहम्मद जायसी और मुक्तिबोध। इन चारों में से जवाब भैया चुनो और comment कर दो, फटाफट comment करो, देखते हैं किसका विकल्प सही होता है। चारों में से जवाब comment करना है। तो इन चारों में से देखो जिन्होंने इसमें ये चार विकल्प मैंने दिए हैं और चारों विकल्प में से जो कौन सा चुनेगा, यहां पर जिसने विकल्प कौन सा चुना है भैया वो सही होगा। जिन्होंने विकल्प चुन लिया बी, ठीक है, जो व्यक्ति बी विकल्प को चुन रहा है वो होता सही है। अब देख लो, ये नागमती वियोग वर्णन ये मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत में किया है, एक चैप्टर है पद्मावत का, नागमती वियोग वर्णन। ठीक है, तो पहले क्या हो गया तीसरा। ब्रह्म राक्षस किसकी है? बी वाला जो विकल्प है ये मुक्तिबोध की रचना है ब्रह्म राक्षस। झूठा सच किसने लिखा है? ठीक है, देखिए कितना जो है विरोधाभास है, झूठा सच। तो ये जो सी वाला आपका है ये झूठा सच, सच जो है लिखा है यशपाल ने, और असाध्य वीणा ये लिखा है अज्ञेय ने। तो चारों विकल्प आपके मैच हो गए। ठीक है, यहां से जो अगर देखा जाए तो बी विकल्प आपका सही होता है। तीन चार दो एक सही हो रहे हैं। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से ये थोड़ा सा प्रश्न पूछा गया था, अभी तो नहीं आ रहा, लेकिन मैंने सोचा कि एक आध प्रश्न इस पर भी मैं करवा दूं। ठीक है, आपको एक शुरुआत में प्रश्न दिया जाएगा, फिर मतलब ए विकल्प के तौर पर एक नंबर उसको डालकर बाकी चार को अरेंज करना होता है। इंग्लिश में इसको पैराजम्बलिंग बोलते हैं। ठीक है, हिंदी में इसको क्रम से लगाना होता है चारों वाक्यांश को कि जिनका सार्थक हमें अर्थ मिल सके, इसको ऐसा अरेंज करना होता है। आवश्यकता आविष्कार की जननी है, इसके बाद चार विकल्प दिए हैं, अंत की लाइन कह रहा है इसलिए वर्तमान युग को वैज्ञानिक युग कहा जाता है। चलो इनमें से मिलान करो और कमेंट करो किसका सही होता है, मैं देखूं जरा। बत्तीस नंबर का जवाब, और बत्तीस नंबर का जवाब जिन्होंने विकल्प चुन लिया होगा कौन सा, सी वा या लारा, वो सही हो जाएंगे, क्योंकि आवश्यकता आविष्कार की जननी है। ज्यों ज्यों मनुष्य की आवश्यकता बढ़ती जाती है तो जहां ज्यों ज्यों आ गया वहां त्यों त्यों आएगा। ठीक है, त्यों त्यों मनुष्य उसकी पूर्ति के लिए क्या करेगा, तरह तरह के नए उपाय सोचता है, तभी नए नए आविष्कार होते हैं, इसलिए वर्तमान युग को वैज्ञानिक युग कहा गया है। एक प्रश्न और इस संबंधित इससे मैंने डाला है, वो भी देख लीजिए। तैंतीस नंबर में फिर कह रहा है, पहला तो ये लाइन लिख दिया, अंतिम ये, यानी ये ऊपर नीचे होंगे, बीच वालों को अरेंज करना है चारों को। केंद्र सरकार उन उद्यमों में योजनागत और योजनेतर संसाधनों द्वारा सरकारी क्षेत्र के उपक्रमों के जरिए की प्रगति का सबसे महत्वपूर्ण कारण, इन चारों को अरेंज करो कि एक सही अर्थ निकल जाए। ठीक है, तो तैंतीस नंबर का विकल्प जिन्होंने क्या चुन लिया, जिन्होंने चुन लिया है ए वाला, वाला या रा, ये एकदम सही होंगे। देश में संतुलित क्षेत्रीय विकास की प्रगति का सबसे महत्वपूर्ण कारण। ठीक है, उसके बाद फिर आएगा आपका लाभ सरकारी क्षेत्र के उपक्रमों के जरिए, फिर यह आएगा केंद्र सरकार द्वारा उन उद्यमों में योजनागत और योजनेतर संसाधनों द्वारा सीधे निवेश किया जाना है। ठीक है, तो समझ गए ना, दो इसीलिए मैंने रख दिया कि मान लो अगर पूछा जाए तो एक बार आपको आभास रहे, प्रश्न के बारे में जाने रहेंगे तो ये अच्छा रहेगा कि ऐसे भी प्रश्न आ सकते हैं। ठीक है, लेकिन इधर आने की संभावना बहुत कम है, ये भी बता रहा हूं। ऐसा लगा मानो बम फटा है, वाक्य में अव्यय बताओ कौन सा अव्यय है, स्वरूप बोधक है, संकेत बोधक है, उद्देश्य बोधक है, कारण बोधक है, इन चारों में से चुनो।
ठीक है, चारों में से ये स्वरूप बोधक है। जहां पर ऐसे शब्द लिखें जिसमें किसी के स्वरूप का वर्णन हो, वहां पर स्वरूप बोधक अव्यय होता है। ठीक है, अगला प्रश्न 35 नंबर स्क्रीन पर है। 35 नंबर कह रहा है नदी के किनारे बहुत पेड़ खड़ा है। शुद्ध वाक्य चुनना है भैया। नदी के किनारे बहुत पेड़ खड़ा है। छात्र अनुशासन प्रिय होना चाहिए। युद्ध मनुष्य को अमानवीय बनाता है। साधनों का विकास करने होंगे। इन चारों में से बताओ, चारों में से भैया सी चुना है तो आपको जो है सहूलियत होगी या नहीं होगी, ये चीज आप भी समझ रहे हैं, तो सी एकदम सही है, अन्य विकल्प आपके गलत हैं। फिर 36 नंबर में भी वाक्य शुद्धि से है, माँ को अपने पुत्र में ममता होती है, माँ को अपने पुत्र पर ममता होती है, माँ को अपने पुत्र से ममता होती है, माँ को अपने पुत्र की ममता होती है। इन चारों में से आपको चुनना है। तो 36 नंबर का जवाब होगा सी, माँ को अपने पुत्र से ममता होती है, ये विकल्प आपका सही होगा। ठीक है, आज थोड़ा सा इन सबसे संबंधित प्रश्न मैंने सोचा कि रख दूं अच्छे अच्छे। तुलसीदास की कौन सी काव्य रचना ब्रजभाषा में है? कवितावली है, बरवे रामायण है, जानकी मंगल है या रामचरित मानस? इन चारों में से जवाब बताओ भैया। सैंतीस नंबर का जवाब होगा ये, क्योंकि कवितावली ही आपकी इन चारों में से ब्रजभाषा है, बाकी बरवे रामायण, जानकी मंगल, रामचरित मानस ये सब अवधि की इनकी रचनाएं हैं तुलसीदास की। ठीक है, छत्तीस अड़तीस नंबर प्रश्न है, पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत कौन सी बोली आती है? कन्नौजी आती है कि मेवाती की बघेली की मगही? इन चारों में से बता दो। चारों में से जवाब अड़तीस नंबर जो है भाषा से संबंधित प्रश्न है, बोलियों से संबंधित प्रश्न है, तो जवाब दीजिए। कन्नौजी बोली भैया पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आती। देखो पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत पांच बोलियां हैं, अब कौन कौन सी हैं इनको अभी अगर आप देखें तो इसमें पश्चिमी हिंदी में जो है, हाँ क्या बताए, पांच बोलियां हैं। अड़तीस नंबर का प्रश्न है, ध्यान रखिएगा। और दूसरी चीज पश्चिमी हिंदी का जो एक तरीके से जन्म में बात करूं तो ये सौरसैनी अपभ्रंश से हुआ, ये भी बार बार पूछा गया है। सौरसैनी अपभ्रंश से हुआ है पश्चिमी हिंदी, हिंदी का जन्म। अब इसमें देख लो कौन कौन सी बोलियां हैं। एक तो पश्चिमी हिंदी में आती है खड़ी बोली, ठीक है, हिंदी वाली जो हम बोलते हैं। दूसरी वाली आपकी है इसमें वो बगल वाला हरियाणा, समझते ही हो ना, हरियाणवी बोली, तो हरियाणवी इसके अंतर्गत आती है। तीसरी आपका आता है इसमें ब्रज, ठीक है। चौथी बोली आपकी आती है ये कन्नौजी, और पांचवी बोली आती है इसके अंतर्गत बुंदेली, ठीक है, ये भी एक बुंदेलखंड की एक भाषा है, तो बुंदेली भी इसी के अंतर्गत आती है। समझ गए ना पश्चिमी हिंदी। अगला है जयशंकर प्रसाद की कौन सी काव्य रचना आतुकांत शैली में लिखी गई है? लिखने की बहुत सारी शैलियां होती हैं। कानन कुसुम है, करुणालय है, प्रेम पथिक है, उपयुक्त में से कोई नहीं। कौन सी है जो आतुकांत शैली में लिखी गई है? तुक मतलब होता है कि अंत में जहां पर सेम वैसे, जैसे आ आया पहली लाइन में तो दूसरे में आ गया, ऊ की मात्रा आई तो ऊ आ गया, ये सब तुक होते हैं, ठीक है। आतुकांत शैली में कौन सी लिखी गई है, तो उनतालीस नंबर का जवाब सी है। प्रेम पथिक जो इनकी है, ये प्रेम पथिक जो है आतुकांत शैली में लिखी गई है। जबकि ये कान, कानन कुसुम वाला थोड़ा देख लो भैया, ये जरूरी इंपॉर्टेंट है थोड़ा। कानन कुसुम मान लो कहीं पूछ ले आपसे कि खड़ी बोली में प्रथम कविता संग्रह कौन सी है, तो वो कानन कुसुम है, जयशंकर प्रसाद जी की ही, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आ, मैंने दिया है आपको कुछ जो है ये रिक्त स्थानों की पूर्ति, ये आएगा, ये पूछ रहा है आज ट्रेंड में है। कह रहा है मनुष्य के, फिर बीच में फिलअप पूछ करना है आपको, मैं पुस्तकें उसकी मित्र, मार्गदर्शक, प्रेरक और साथी होती है, किसमें, कष्ट में, सुख में, एकांत में, तनाव में, चारों में से। बहुत कंफ्यूजिंग है, बहुत आराम से गलत करके आओगे, ये भी बोल रहा हूं, ठीक है। अगर थोड़ा सा भी अगर आप जो है समय नहीं दिए तो इसको बहुत आराम से गलत करके आओगे। सी होगा, एकांत में ही साथी की जरूरत होती है, ठीक है, तो वहां पर उसके लिए सबसे उपयुक्त यहां एकांत बनना है, समझ गए ना। आगे बढ़ते हैं भैया अगले प्रश्न की ओर। धोखे भरे आधुनिक समाज में की प्रवृत्ति दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है, किसकी, प्रत्यावर्तन की, प्रवंचन की, प्रवचन की, कि प्रवर्तन की? प्रवचन तो बहुत मिलता है, अब कहीं यही मत टिक कर देना। प्रवंचन की, प्रवंचन का मतलब होता है ठगी, ठीक है, या धूर्तता, जो भी बोला जाए। चलो वर्णमाला से फिर क्वेश्चन आ गया, अघोष वर्ण कौन सा है? पा, घा, बा, गा, इन चारों में से बताओ अघोष वर्ण कौन सा है। तो बयालीस नंबर का जवाब जिन्होंने ए चुन लिया पा वर्ण, ठीक है, ये सही हो गए, क्योंकि इसमें जो है अघोष में अगर बताएं तो पहला और दूसरा जो प्रत्येक वर्ग का होता है ये सब अघोष होते हैं, पहला और दूसरा वर्ण। तैंतालीस नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, निम्न में से कंठ वर्ण कौन सा है? उ, आ, ई, बड़ी ई, कंठ वर्ण कौन सा है इन चारों में से बताओ। तैंतालीस नंबर का जवाब जिन्होंने चुन लिया विकल्प बी आ, ठीक है, आ, आ बोलोगे तो गले से ही आवाज आएगी, तो कंठ वर्ण इनको बोला जाता है। रूढ़ शब्द पूछा है, निम्नलिखित में रूढ़ शब्द कौन सा है? दूध वाला, घुड़सवार, नाक, लंबोदर, इन चारों में से बताओ रूढ़ शब्द कौन सा है। नाक ही एक ऐसा है कि इसको जैसे बोलोगे तो आंखों में फिगर बन जाएगा, चित्र बन जाएगा, और ना तो नाक को नाक की जगह कुछ और बोल सकते हो, बोल सकते हो कुछ नहीं ना। रत्नाकर का संधि विच्छेद बताना है आपको। रत्न धन आकर, रतन धनाकार, रत्नाधन कर, रतिधन आकर, इन चारों में से बताओ। तो जिन्होंने ए विकल्प चुना रत्न धन आकर, उनका सही होता है। प्रतिमान में समास बताओ भैया, समास से प्रश्न आ गया। तत्पुरुष है, अव्ययी भाव है, द्वंद्व है, द्विगु है, बताओ जवाब दो फटाफट, कमेंट करते रहो, ये नहीं मैं बोल नहीं रहा तो कमेंट ना करो यार। प्रतिमान में समास बताओ।
तत्पुरुष, अव्ययी भाव, द्वंद्व या द्विगु, इन चारों में से जो है अव्ययी भाव, क्योंकि प्रति क्या है? अव्यय है। प्रति हो गया, यथा हो गया, आ हो गया, ठीक है, ये सब अव्यय है। और अव्यय जिनके साथ लग जाते हैं वो पूरे समस्त पद को अव्यय बना देते हैं, इसलिए ये अव्ययी भाव समास है। परिक्रमा में उपसर्ग बता दो भैया, बड़ा आ है कि पा है कि पा पर है कि परी है, इन चारों में से बताओ, ठीक है, इन चारों में से क्या होगा? परी ही होगा, जाहिर सी बात है। परिक्रमा, ठीक है, ये इसका मतलब परि उपसर्ग के अंतर्गत आता है। तो ये चीज़ आपका क्लियर हो गया। अगर मैं इसमें देखूं, देखो परि उपसर्ग के अंतर्गत और कौन कौन से शब्द बन सकते हैं। एक तो बना सकते हो परिधान, ठीक है, परिधान मान लो पूछ लिया। परिपूर्ण पूछ लिया आपसे तो परिपूर्ण भी इसी का होगा। परिमाण पूछ लिया आपसे, ठीक है, तो परिमाण में भी परि उपसर्ग है। परिधि अगर कहीं पर दे दिया, परिधि में कौन सा उपसर्ग है, तब भी इसमें भी परि है, ठीक है, परि है, समझ गए ना। भलाई में प्रत्यय बता दो, बड़ी ई है कि आई है कि लाई है कि भा है, बहुत बढ़िया है, ठीक है, ये तो ऑप्शन नहीं होगा, ये उपसर्ग हुआ, तीन में से चूज कर लो, बताओ। अड़तालीस नंबर, अड़तालीस नंबर जवाब बी चुन लिया है तो भलाई में प्रत्यय आई होगा, ठीक है। लड़ाई, बड़ाई, लिखाई, ये सब समझ गए, ये सब आई प्रत्यय के उदाहरण है। अगला है जो है उनचास नंबर है, हाफ सेंचुरी पर आ गए। आग, बच्चा, खिड़की, फूल, इनमें से देशज बताओ कौन सा है। चार ऑप्शन में से देशज क्या है? खिड़की जो है ये अपना देशज है, ठीक है। खिड़की का अगर तत्सम कहीं पूछ लिए तो इसको वातायन बोलते हैं, ठीक है, वातायन, इसको खिड़की कहते हैं। अगला है पचास नंबर प्रश्न है, निम्न में विदेशी शब्द कौन सा है? उष्ट्र, अमीर, प्रिय, भक्त, ठीक है, तो अमीर ही आपको शब्द मिलेगा, ये विदेशी शब्द है, बाकी सब यहीं के हैं अपने। साहित्य जनता की चित्त चित्त वृत्तियों का संचित प्रति जो है प्रतिबिंब है, यह उक्ति किसकी है? हजारी प्रसाद द्विवेदी, महावीर प्रसाद नगेंद्र, रामचंद्र शुक्ल, इन चारों में से बताओ किसने साहित्य के बारे में ऐसा बोला है? तो इक्यावन नंबर का जवाब अगर आपने चुना है डी, रामचंद्र शुक्ल की द्वारा यह कही गई बात है साहित्य के संदर्भ में। अगला कह रहा है मर्यादा किस युग की प्रसिद्ध पुस्तिका थी? बहुत बढ़िया प्रश्न है। भारतेंदु युग, छायावाद युग, द्विवेदी युग, छायावादोत्तर युग, ठीक है, बताओ इन चारों में से बताओ, बावन नंबर का जवाब बताओ। तो बावन नंबर ये द्विवेदी की पत्रिका है भैया, मर्यादा, ठीक है, थोड़ा सा इसके बारे में और जान लो। 1910 में ये जो है, ठीक है, क्या हुआ था, एक व्यक्ति थे कृष्णकांत मालवीय, 1910 में एक व्यक्ति थे कृष्णकांत मालवीय, तो इलाहाबाद से उन्होंने इसका जो है प्रकाशन शुरू किया। किसका? मर्यादा का। और इसका जो प्रथम अंक आया उसमें पहला लेख जो लिखा था वो पुरुषोत्तम दास टंडन जो है टंडन जी थे, पुरुषोत्तम दास टंडन जी, उन्होंने इस प्रथम लेख को लिखा है। तो समझ गए ना, एक के साथ कई चीजें आपको मिल गई। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित काव्य पंक्तियों को उनके रचनाकारों के साथ सुमेलित करो। ठीक है, बहुत बढ़िया, ये भी प्रश्न है। काव्य की पंक्तियां मैंने उठाया है और उनसे संबंधित जवाब जो है सामने इनके राइटर लिखे हैं और ये पंक्तियां उनकी है, तो इसका मैच कराना है। भक्ति ही ज्ञान ही नहीं कुछ भेदा, हम राज्य लिए मरते हैं, यह उपमान मैले हो गए। बतरस लालच लाल की, इन चारों में से भैया ये विकल्प दिया है, अज्ञेय, बिहारी, मैथिली शरण गुप्त और तुलसीदास। बताओ कौन किसकी उक्ति हो सकती? तो एक तो जानते ही होंगे कौन सी, डी वाला, बतरस लालच लाल की मुरली दई लुकाए, ठीक है, सोह करें मोहन हंसे then कहें नहीं जात, ये पढ़ा होगा ना, बिहारी के जो है दोहे हैं। तो इनमें से जो है कौन सा सही है? तो डी का वन मिल गया है। अब इनमें से जो है आप चूज भी कर सकते, डी का टू, तो केवल एक विकल्प है, यही सही हो गया, समझ गए ना। चलो चौवन नंबर है, ये एलिमेंट्री मेथड होता है, जहां पर एक आधा आ जाए वहां मिटाने की कोशिश करो। अगली बात है, किसी की कही हुई बात को स्पष्ट करने के लिए वाक्य के अंत में किस चिन्ह का उपयोग करोगे? लोप का, लाघव का, रेखांकन का, विवरण का। तो किसी की बात है स्पष्ट करना है तो ऐसे लगा देते हैं, ये विवरण चिन्ह होता है। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर पचपन नंबर आपके सामने है। किस प्रकार के विशेषण में दो प्राणियों, वस्तुओं इत्यादि के गुणदोष अथवा विशेषता की तुलना, देख लो पूरा प्रश्न, ठीक है, एक दूसरे से बढ़ा चढ़ाकर बताया जाए। कल के सीरीज में मैंने एक प्रश्न इससे डाला था, ठीक है, तो मैंने इसकी व्याख्या बताई थी, आज मैंने सोचा यहीं पूछ लूं सीधा सीधा। वो मूलावस्था कहलाती है, ठीक है, कि चापलूसी करना की उत्तरावस्था की सार्वनामिक क्या है, ठीक है। किसी का गुणदोष, अब ये दो मित्र हैं, दो में से एक को बहुत चढ़ा दो, दूसरे को गिरा दो, तो चापलूसी तो हुई नहीं, ठीक है, तो ये विकल्प तो होगा नहीं। अब इन तीनों में से बताओ भैया क्या होगी। पचपन नंबर का जवाब आपका सही हो जाएगा सी विकल्प, ठीक है, जहां दो वस्तुओं या प्राणियों में जो है उसके गुणदोष की विशेषता बतलाई गई और एक को दूसरे से नीचा ऊंचा दिखा दिया गया, वहां समझ जाओ वो उत्तरावस्था है, ठीक है, समझ गए ना। चलो अगले बढ़ते हैं। छप्पन नंबर प्रश्न स्क्रीन पर आपके सामने है, जूम मैंने कर दिया है, प्रश्न आपको दिख रहा होगा, ज्यादा ही हो गया। चलो ये देखो, बोली का वह क्षेत्र, बोली का क्षेत्र जब थोड़ा विकसित हो जाता है और उसमें साहित्य की रचना होने होने लगती है तो वो क्या बन जाती, ब्रज भाषा बन जाती कि उपभाषा की लिपि की क्षेत्रीय लिपि। इन चारों में से भैया बताओ, इन चारों में से कौन सा विकल्प सही होगा, बताइए फटाफट बताओ भैया। वो ब्रज भाषा कहलाएगी, उपभाषा, लिपि। देखो बोली का क्षेत्र बड़ा हो गया और साहित्य रचना हो गई तो उपभाषा बन जाती है, ठीक है, छप्पन नंबर का जवाब। अगला कह रहा है जिह्वा की नोक जब ऊपर के दांतों की पंक्ति के सामने वाले दांत के ऊपरी हिस्से के संपर्क में आकर वायु के प्रवाह को अवरुद्ध करती है, ऐसे उच्चारण स्थान। देखो UPSSSC आजकल ऐसे प्रश्न बना रहा है, वो प्रश्नों में क्या करता है कि आपसे उसकी डेफिनेशन डाल देगा और फिर पूछता है, तो इसीलिए मैंने सोचा कि कुछ ऐसे टाइप के प्रश्न भी इंक्लूड करूं। ऐसे उच्चारण स्थान को दंत बोलेंगे, मूर्धन्य, तालव्य, वर्ष, क्या कौन सा उच्चारण स्थान?
ऐसे को वर्ष व्यंजन कहा जाता है, वर्ष, समझ गए ना। अगला है अट्ठावन नंबर का प्रश्न है, ठीक है, अट्ठावन नंबर प्रश्न है, इनमें से कौन सा कार्यालय आदेश का मूल गुण नहीं है? अनौपचारिकता, नपातुला, निवैयक्तिक, बाहरी भीतरी बातें, बताओ इन चारों में से पत्र लेखन का है। तो अनौपचारिकता कार्यालय आदेश में नहीं होती भैया, सब कुछ औपचारिक होता है, एकदम फॉर्मल बेस्ड आप बात करेंगे जो कुछ। उनसठ नंबर प्रश्न स्क्रीन पर है, दिए गए विकल्पों में से वह शुद्ध शब्द चुनिए जिसका प्रयोग सदा एक वचन में, कच्छा, आशु, प्राण, प्रत्येक, चारों में से बताओ। प्रत्येक का प्रयोग हमेशा एक वचन में होता है। साठ नंबर प्रश्न है, बहुत बढ़िया प्रश्न फिर से आपके सामने आ गया। निम्न में से अग्रस्वर नहीं है, कौन सा नहीं है बताओ। अग्रस्वर, पश्च स्वर, मध्य स्वर, तीन स्वर के प्रकार होते हैं। आर नहीं है, ई नहीं है, ए नहीं है, ए नहीं है, बताओ चारों में से जवाब दो। तो साठ नंबर का प्रश्न विकल्प जिन्होंने चुन लिया ए, आ इसमें से जो है ये अग्रस्वर नहीं है। स्वर बोलने में जीवा, जिह्वा का जो जीभ है आपकी, इसका अगला हिस्सा जब उठने लगे तो समझ जाओ अग्रस्वर भैया केवल चार है, ई है या तो बड़ी ई है या तो ए है या तो आई है, इनको बोलो तो जीभ का अगला हिस्सा उठेगा। इकसठ नंबर प्रश्न आपके सामने है, अन्वीक्षण का संधि विच्छेद कौन सा है? अनुईक्षण, अनुधन वीक्षण, अनुधन ईक्षण, अनुधन ईक्षण, इन चारों में से बताओ अन्वीक्षण का सही विलोम क्या है। ठीक है, चलो इकसठ नंबर का जवाब क्या माना जाए, जिन्होंने क्या कमेंट कर दिया, अन्वीक्षण का सही जो संधि विच्छेद होता है ये होता है अनु अनुधन ईक्षण। ठीक है, जहां पर यह मात्रा आपने ले ली तो अनुवीक्षण का सही विलोम यह होता है। तो पहला प्रश्न विकल्प ए सही हो गया, ठीक है, इकसठ का। बासठ नंबर प्रश्न है, शीत ऋतु, शीत ऋतु या शीत ऋतु का सिंध संधि विच्छेद क्या है? शीधन ऋतु, सीताधन ऋतु, शीतधन ऋतु, शीतधन ऋतु, इन चारों में से बताओ बासठ नंबर का जवाब। बासठ नंबर का जवाब विकल्प सी सही है। शीत धन ऋतु जब आप मैच कराओगे, मिलाओगे तो ये बनेगा। चलो अगला प्रश्न तिरसठ नंबर सामने है। तिरसठ नंबर प्रश्न पूरा मैं दिखा रहा हूं आपको। निम्नलिखित में से कौन सी बोली राजस्थानी हिंदी के अंतर्गत आती है? ठीक है, विकल्प इस प्रकार है, मगही, कन्नौजी, मेवाती, मघे, बघेली, इन चारों में से आपको बताना है। तो तिरसठ नंबर का जवाब मेवाती, राजस्थानी, जयपुरी, ठीक है, नाम इसका मैंने पहले डिस्कस किया है। चौसठ नंबर प्रश्न ये मुझे दिख गया, इस टाइप के प्रश्न पूछता है समास में। समास बहरहाल हम लोग पढ़ते हैं तो ये सब नहीं पढ़ते हैं, तो इसीलिए मैं थोड़ा सा इस प्रश्न को डाल रहा हूं। युधिष्ठिर किस समास का समस्त पद है? कर्मधारय का कि अधिकरण पुरुष तत्पुरुष का कि अलुक तत्पुरुष का कि नज तत्पुरुष का? इन चारों में से बताना है। ये अलग अलुक तत्पुरुष होता है, ठीक है। अलुक तत्पुरुष होता क्या है ये भी जान लो, ठीक है। ऐसा समास आपको जहां मिले कि उसके समस्त पद में विभक्ति कोई ना रह जाए, ठीक है। विभक्ति का अर्थ जैसे जो है आपके जितने ये तत्पुरुष वाले होते हैं, कारक मतलब समझ जाओ, ठीक है, कारक बीच में बोलने पर ना आए, युधिष्ठिर, ठीक है, तो वहां पर ये चीजें आती हैं।
समझ गए ना? अब इसके उदाहरण अगर मैं बताऊं तो एक उदाहरण इसका होता है सरसिज, ठीक है। अब सरसिज की और एक होता है मनसिज, ठीक है। कुछ जो मुझे ध्यान है वो मैं बता रहा हूं। युधिष्ठिर होता ही होता है, तो तीन उदाहरण मैंने आपको बता दिए हैं इससे। अगला है आठ अध्याय है जिसमें यह किस समास का उदाहरण है बताओ। दिगु का होगा, बहुब्रीहि का होगा, द्वंद्व का होगा, कर्मधारय का होगा, इन चारों में से जवाब क्या आएगा? आठ अध्याय है जिसमें, आठ अध्याय है जिसमें ये क्या होती है? अष्टाध्यायी। और अष्टाध्यायी ये एक पुस्तक है, इसीलिए ये किसका उदाहरण होगा? ये उदाहरण हो जाएगा बहुब्रीहि समास का, ठीक है, दिगु नहीं होगा। राजा भिक्षुक को दान देता है, कौन सा कारक है इसमें? कर्म कारक है, अपादान है, संप्रदान है, करण कारक है। तो यहां पर को लगा है तो कर्ता ने कर्म को, ठीक है, ऐसा भी हम बोल सकते हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं है यहाँ संप्रदान, जहां दान देने लेने की बात हो, कुछ देने लेने की बात हो, वहां संप्रदान होता है। बोए पेड़ बबूल के आम कहां से होए, लोकोक्ति का अर्थ बताओ भैया, बहुत बढ़िया है, ठीक है, गांव वाले यही सब सुनाते हैं। कर्म के अनुसार फल नहीं मिलता, जैसा कर्म करोगे वैसा फल मिलेगा। कर्म और फल का कोई संबंध नहीं, कर्म करो फल की इच्छा मत करो। बताओ, जैसा कर्म करोगे वैसा ही फल मिलेगा, इसीलिए कहा जाता है बोए पेड़ बबूल के तो आम कहां से हुए। समझ गए ना। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित शब्द का विलोम शब्द चुनो भैया। सहोदर का विलोम क्या होगा? परोदर, अधर, ठीक है, अन्योदर, कुंवर। इन चारों को एक साथ मैं कर रहा हूं ताकि ताकि चारों विकल्प दिखें तो आपको आसानी हो। सहोदर का विलोम आपको चूज करना है भैया, और सहोदर का विलोम बता दो फटाफट क्या होगा। देखो सहोदर का विलोम होगा अन्योदर, ठीक है। सहोदर का अर्थ जान लो, एक ही मां के पेट से जन्म लेने वालों को सहोदर कहा जाता है, और भाई को खासकर सहोदर, अगर बहन है तो उसको सहोदरा बोलते हैं, ठीक है, ठीक है, बहन को सहोदरा और भाई को सहोदर बोलते हैं। अन्योदर मतलब दूसरी माँ के उदर, उदर का मतलब पेट होता है, पेट से जन्म लेने वाला उसको अन्योदर बोला जाता है। तो समझ गए ना। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित शब्द का पर्यायवाची शब्द चुनो भैया। यातुधान, यातुधान का आपको पर्यायवाची बताना है और विकल्प इस प्रकार मैंने रखे हैं, वसन, आग, अशुद्ध, देवारी, इन चारों में से विकल्प बताओ। उनहत्तर नंबर प्रश्न का जवाब जिन्होंने चुन लिया डी, ये होते हैं सही। यातुधान मतलब होता है राक्षस, और देवारी का मतलब राक्षस, देव धन अरि, अरि का मतलब होता है शत्रु, देव के शत्रु क्या हैं? राक्षस ही तो हैं। अगला है सत्तर नंबर, फिर से पर्यायवाची मैंने पूछा है। रात का पर्यायवाची बताओ, धाम, त्रियामा, अमेय, पयस। रात्रि का पर्यायवाची होती है त्रियामा, ठीक है। सत्तर के बाद इकहत्तर नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। सदा सच बोलना चाहिए या किस प्रकार का वाक्य भेद है? संदेहवाचक है कि इच्छावाचक है या आज्ञावाचक है कि संकेतवाचक है? इन चारों में से बताओ। इकहत्तर नंबर का जवाब सदा सच बोलना, ये भैया इच्छावाचक है। तुम चाहते तो हो लेकिन ऐसा थोड़ी है कि दूसरा तुम्हारी मर्जी पर चलेगा। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? जहाज, जलपान, जमीन, जुलूस।
इन चारों में से बताओ, जमीन जो शब्द चूज कर रहे हैं आप वो स्त्रीलिंग है। बाकी स्त्रीलिंग कुछ शब्द और होते हैं, जैसे जा से, जा से सुनो, ठीक है, कौन कौन से होते, जंग, जंजीर, जमभाई, जगह, जटा, जड़, जनता, जमा, जमानत, ठीक है, जमावट, जलन, जय, जरा, जांग, जागीर और जायदाद, जिल्लत, ये सब शब्द स्त्रीलिंग है। फिर से बोलूं, सुनिए, जंग, जंजीर, जमभाई, जगे, जटा, जड़, जनता, जमा, जमानत, जमान, जमावट, जलन, जय, जरा, जांग, जागीर, जायदाद, जिल्लत। लिख भी दिया है PDF में, वहां से पढ़ लेना, ठीक है, इसको ध्यान कर लेना, जा वाले शब्द हैं। निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से सही विकल्प का चयन करो जो शुद्ध वाक्य का उदाहरण है, सही विकल्प है। दो लड़के इधर आ रहे हैं, दो लड़का उधर आ रहे हैं, दो लड़के इधर आ रहे हैं, ठीक है, दो लड़का इधर आ रहा है। बताओ इनमें से कौन सा सही है, ठीक है, बताओ भैया। कहीं सी चूज कर लिया तब तो आप गए बारक भाव। यहां देखो लड़के लड़के लिखा है, ये वाला सही है, ए वाला विकल्प सही है, ठीक है, दो लड़के इधर आ रहे हैं। अगला है निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से सही विकल्प का चयन करो भैया, कौन से कौन से हैं। देखो हम आपसे कहा था, हमने आपसे कहा था, हमने आपसे कहा था, हम आपसे कहे थे। बताओ, अधिकतर तो हम यही बोलते हैं ना, हम आपसे कहे थे, हम आपसे बोले थे, ये वाला सही होगा, कौन सा, सी वाला, ठीक है। हमने आपसे कहा था, ये कहाँ देख लेना, पता चले जल्दबाजी मार दो और फिर गलत हो जाए। निम्नलिखित प्रश्न में से चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो सर्वनाम के भेद का सही अर्थ निकलता है। इसमें कह रहा है वह मुझसे कल मिलने आएगी, बहुत अच्छी बात है। वह, अब वह को बताओ कौन सा सर्वनाम है, संबंधवाचक है, मध्यम पुरुषवाचक, अन्य पुरुषवाचक, उत्तम। अब ये पुरुषवाचक का भेद है, ये तो पता चल गया, और ये अन्य पुरुषवाचक होगा, वह किसी और के बारे में बात हो रही है। चार विकल्प दिए हैं, चारों में से वृत्त के सही भेद वाला विकल्प चुनना है आपको। कह क्या रहा है प्रश्न, कह रहा है यदि बस मिल जाती तो राम दिल्ली पहुंच जाता। संदेहार्थ है वृत्ति या संकेतार्थ है या संभावनार्थ है या निश्चयार्थ, इन चारों में से बता दो भैया, सही विकल्प बताओ। छिहत्तर नंबर प्रश्न है, वृत्ति से सवाल होते हैं इसलिए मैंने दे दिया, ठीक है। और विकल्प इसका बी सही होगा। जहां पर भैया कोई कारण लगा मिले आपको और कारण के साथ ही दूसरा कोई काम हो पाता, वहां समझ जाओ कि वहां संकेतार्थ है, संदेहार्थ नहीं, संकेतार्थ वृत्ति है, ठीक है, इन्हीं दोनों में कहते। अगला कह रहा है कि प्रश्न आपको दिया है और वाक्य भेद हमें चुनना है। एक वाक्य दिया है, मां ने कहा था उन्हें बाजार जाना है, ठीक है, ये मिश्र वाक्य है कि संयुक्त है कि निषेधा निषेधवाचक है कि संकेतवाचक है।
माँ ने कहा था उन्हें बाजार जाना है। देखो जहां पर आपको एक दो उपवाक्य मिल जाए वाक्य में, ठीक है, और एक उपवाक्य दूसरे पर निर्भर हो, जैसे माँ ने कहा था एक उपवाक्य ये हो गया, उन्हें बाजार जाना है, अब पहले वाले पर दूसरा डिपेंड है, तो इसीलिए ये क्या है, मिश्र वाक्य का उदाहरण है। ये जो एक चिन्ह मैंने बनाया है कोष्ठक में, इसको पूछ रहा है यह चिन्ह किसको इंगित करता है, यानी किस चिन्ह का उदाहरण, विवरण चिन्ह का, लाघव चिन्ह का, कि अगला बिंदु दे रहा है योजक का, कि लोप निर्देशक चिन्ह का। बताओ, आराम से बताओ, मतलब comment करो भैया। ये जो चिन्ह होता है ना, ये लाघव चिन्ह होता है। जैसे लिखते नहीं डॉक्टर, तो हमने ऐसे गोली बीच में लगा दी, तो वो मतलब हो गया कि हाँ डॉक्टर लिख गया, तो इसको लाघव चिन्ह कहते हैं। 79 नंबर प्रश्न, पूरा प्रश्न मैं दिखा रहा हूं, फिर जवाब तो आपको देना ही है, देना है, और जो सही होगा वो तो मैं बताऊंगा ही बताऊंगा, इसलिए बिना डरे जवाब देते रहो, ठीक है। जहां गलत होगा उसके लिए मैं हूं। अर्धविराम के प्रयोग के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? पहला कह रहा है अर्धविराम समान अधिकृत समान अधिकृत वाक्यों के बीच प्रयुक्त होता है। बी बोल रहा है अर्धविराम मिश्र तथा संयुक्त वाक्यों में विपरीत अर्थ प्रकट करने वाले उपवाक्यों के बीच प्रयुक्त होता है। सी बोल रहा है शब्द युग्मों को एक दूसरे से अलग करने के लिए अर्धविराम चिन्ह प्रयुक्त होता है। डी बोल रहा है अर्धविराम को का प्रयोग किसी वाक्य में उदाहरण सूचक शब्द के पहले होता है। चारों में से चुन लो, ध्यान से पढ़ लो, जवाब दे दो हमें। 79 का जवाब मुझे चाहिए और 79 का जवाब सी जिन्होंने दिया, क्योंकि अर्धविराम कभी भी शब्द युग्मों में एक दूसरे को अलग करने के लिए नहीं होता है, समझ गए ना, तो सी यहां पर। अगला फिर से विराम चिन्ह से सवाल है, हंसपद किस विराम का एक और नाम है? अल्प विराम का नाम है कि त्रुटि विराम का, कि लोप विराम का, कि पूर्ण विराम का? इन चारों में से बताओ हंसपद किसका नाम है। हंसपद भैया होता है इसका त्रुटि विराम का। कहाँ यहीं पर गलती हो गई ना तो ऐसे करके लिख देते हैं, ये त्रुटि विराम, इसी को हंसपद बोलते हैं, समझ गए। आगे है इक्यासी इक्यासी नंबर है भैया, लोकोक्ति है, बोलते नहीं आंख नहीं एक कजरोटा दस दस, व्यर्थ आडंबर, इसका मतलब हुआ आंख में काजल लाना, आंख की देखभाल करना, लाइलाज बीमारी, बताओ ये लोकोक्ति है, आपको सुनने को मिल जाएगी, ठीक है। आंख नहीं एक कजरोटा दस दस, ये व्यर्थ आडंबर है इसका अर्थ। अगला फिर पूछ रहा है अंग्रेजी अनुवाद आपको करना है, ठीक है, हिंदी का मैंने एक सेंटेंस दिया है। विद्यार्थियों को चाहे कि पहले योग्य बने फिर राजनीति करें। अब चार विकल्प पढ़ दे रहा हूं। Students should be eligible before and then do politics, students should be politics before and then be eligible. C बोल रहा है students should not be eligible before and then do politics. D बोल रहा है students should be eligible before and then don't do politics. तो इसमें से चूज करो कौन सा विकल्प सही है भैया। बयासी नंबर, ठीक है, बयासी नंबर का जवाब बताओ।
तब कुछ बात बने इसमें से। देखो ये होगा A, students should be eligible before, पहले वो योग्य बने, एंड then do politics, उसके बाद उनसे राजनीति करना है वो करें। लेकिन आज का स्टूडेंट मानता कहाँ है, पहले वो राजनीति करना चाहता फिर पढ़ाई, क्योंकि हमारे यहाँ सिस्टम ही ऐसा बना दिया गया ना। हर पार्टियाँ क्या चाहती हैं कि छात्र एजुकेशन से हट के उसकी जो है पार्टी के लिए काम करे। बहरहाल वो सब चीज़ें दूसरी हैं, सारे लोग समझदार हैं। स्वतंत्र भारत का संपूर्ण दायित्व तो आज विद्यार्थियों के ही हाथों में है। दशम, यहां पर देखिए, the sum obligation of independent India is in the hands of the students today. A विकल्प कह रहा है, बी कह रहा है the entire obligation of dependent India is in the hands of the students today. C बोला the entire obligation of independent India is in the hands of the students today. D बोला the entire obligation of the independent India is on the hands of the politicians today. Now choose the correct option. इन चारों में से जो आप चूज करोगे, तो सी अगर आपने चुना, the entire obligation of the independent is is in the hands में, ठीक है, is in the hands of the students today, तो correct answer is option C. अगले विकल्प की ओर बढ़ते हैं, मैं जूम कर रहा हूं, विकल्प आपको ऐसा दिख रहा होगा। अधोलिखित में से कौन सा युग्म विशेषण नहीं है? छोटा बड़ा, हरा पीला, दो तीन, राम लक्ष्मण, इन चारों में से बताओ। विशेषण युग्म नहीं चुनना है तो डी विकल्प आपको दिख रहा है, दोनों नाम है और यह संयुक्त संज्ञा है, ठीक है। पचासी नंबर आपके सामने है, अधोलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? तस्कर, ध्यान, बोध, हाथ, इन चारों में से चूज करो कौन सा नहीं है। तो पचासी नंबर का जवाब अगर आपने विकल्प दे दिया डी, ठीक है, तो कि हाथ का तत्सम होता है हस्त, समझ गए ना, तो ये होता है। छियासी नंबर कह रहा है, बहुत बढ़िया प्रश्न मैंने चूज किया है, लोकोक्ति बताओ। लोकोक्ति बड़ी अच्छी है क्या? यह प्रेम का पंथ कराल महा, बताओ इसके आगे क्या पूरा करेगा, इसके लिए सही लोकोक्ति। अरुणेह सुना तो बड़ावतो है, मन ही मन में उर भावनी है, तलवार की धार पे धावनो है, दुखदाई अधोर शतावनी है। चारों में से बताओ, बहुत बढ़िया है, ठीक है। लोकोक्ति का अर्थ बताओ, ठीक है। छियासी नंबर का होगा, यह प्रेम का पंथ कराल महा, तलवार की धार पे धावनो है। सी विकल्प सही होगा, समझ गए ना। सतासी नंबर कह रहा है, अधोलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द, रचयिता, अनुग्रहित, आहार, सृष्टा, इन चारों में से ए चुन लिया तो आप होते हैं सही, मिलते हैं 0.5 मार्क्स। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अधोलिखित किस वाक्य में अकर्मक क्रिया मैं पुस्तक पढ़ता हूं, ये चीजें तुम्हारा जी ललचाती हैं। श्याम सोता है, वो अपना सिर खुजलाता है। अकर्मक क्रिया चुनना है और अकर्मक श्याम सोता है, कर्म इसका कोई ऐसा प्रभाव नहीं डाल रहा कि जिससे कुछ निकले सकर्मक वाला, ठीक है। वो अपना सिर खुजलाता है, यह सकर्मक है, लेकिन अगर मिल गया उसका सिर खुजाता है तो वो अकर्मक हो जाएगा। समझ गए ना? अगला है नवासी नंबर, निम्नलिखित वाक्यों में से किसमें प्रेरणार्थक क्रिया का प्रयोग नहीं है? पिता उसे पढ़ाते हैं, राम नहीं पढ़ता है, वह अध्यापक से पढ़वाते हैं, अध्याप अध्यापक परिश्रम कराते हैं। इन चारों में से भैया फटाफट बता दो, क्या बताना था, मैं भूल तो नहीं गए? प्रेरणार्थक क्रिया का प्रयोग नहीं है, चारों में से बताओ भैया। तो राम नहीं पढ़ता है, ये प्रेरणार्थक नहीं है, ठीक है, ऐसा तो है नहीं किसी और से प्रेरणा लेकर वो नहीं पढ़ रहा है, ठीक है, ये नहीं है, बाकी सब है, क्योंकि प्रेरणार्थक क्रियाएं दो प्रकार की, एक प्रथम एक द्वितीय। नब्बे नंबर प्रश्न आपसे कह रहा है सप्तर्षि में समास बताओ, कर्मधारय तत्पुरुष द्वंद्व दिगु, इन चारों में से चुनना है। सप्तर्षि सात ऋषि दिगु समास हो गया, ठीक है। अगला है इक्यानबे, कौन सा वर्ण अंतास्थ नहीं है? बहुत आसान सा, पा हा या रा ला, तो आप जानते हो अंतास्थ चार, या रा ला वा, इनमें से पा ही नहीं है तो वो इक्यानबे का ए विकल्प सही होगा। बानबे नंबर प्रश्न, निर्मला उपन्यास के लेखक कौन है? जयशंकर, प्रेमचंद, यशपाल, भीष्म साहनी, इन चारों में से बताओ। बानबे नंबर का जवाब उत्तर होगा कौन सा? बी की ये मुंशी प्रेमचंद का निर्मला उपन्यास बहुत फेमस रहा है भाई, ठीक है। 1927 में इसका एक पब्लिकेशन हुआ था, 1927 में जो है ये प्रकाशित हुई थी, मुंशी प्रेमचंद जी ने लिखा है। अगला तिरानबे नंबर प्रश्न साहित्य से फिर से है, काव्य संग्रह के रचयिता कौन है? मैथिली शरण गुप्त हैं, माखनलाल चतुर्वेदी, नागार्जुन या रामधारी सिंह दिनकर, चारों में से बताओ फटाफट। तिरानबे नंबर का जवाब होगा डी, हुंकार काव्य संग्रह के रचयिता है रामधारी सिंह दिनकर। 1938 की बात है, 1938 की बात है जब यह प्रकाशित हुई थी, ठीक है। लाल पीना होना मुहावरे का अर्थ सही बताओ, बहुत गुस्सा होना, बहुत प्रसन्न, लज्जित होना, बीमार होना, ठीक है। कहते नहीं पिताजी तो गुस्से में लाल पीले हो गए, और उसके बाद तो आप समझ सकते हो पिताजी गुस्से होंगे लाल पीले में तो आपको तो वो नीला पीला कर देंगे, वो भी एक मुहावरा है। बहुत कंजूसी का आशय व्यक्त करने के लिए उपयुक्त लोकोक्ति बताओ। घर की मुर्गी दाल बराबर, चटमंगनी पट ब्याह, चमड़ी जाए पर दमड़ी ना जाए, आम के आम गुठलियों के दाम। चारों में से बताओ भैया, चमड़ी जाए पर दमड़ी ना जाए, ऐसा व्यक्ति मिल गया वो बहुत कंजूस होगा। अगला प्रश्न कह रहा है दो विपरीत विपरीतार्थक शब्दों के बीच कौन सा विराम चिन्ह लगता? उदाहरण, योजक चिन्ह, विस्मयादिबोधक और प्रश्नवाचक, इन चारों में से कौन सा होगा? छियानवे नंबर प्रश्न बताओ, उत्तर होगा भैया बी। विलोम चिन्हों के बीच में हमेशा ये वाला डैश लगाते हो, आपको ध्यान है, द्वंद्व समास याद होगा। निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन करो भैया। वहीं दिल्ली अवश्य ही आएगा, दिल्ली अवश्य ही आएगा, वह वह दिल्ली अवश्य जाएगा, वह दिल्ली आवश्यक आएगा। बताओ भैया सत्तानवे नंबर का प्रश्न का जवाब क्या है? सत्तानवे का जवाब चुन लिया सी, वह दिल्ली अवश्य जाएगा, तो एकदम सही है। अट्ठानवे नंबर फिर से निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य चुनिए। एक कविताओं की पुस्तक मुझे दीजिए, एक कविता की एक पुस्तक मुझे दें, कविताओं की एक पुस्तक मुझे दीजिए, कविता की एक पुस्तक मुझे दे दो, कविताओं की एक पुस्तक मुझे दे दो, यही सही है सी विकल्प। निन्यानवे कह रहा है फिर से वही, मुझे केवल चार रोटियां मात्रा दीजिए, मुझे केवल चार रोटियां दी, मुझे चार रोटियां केवल मात्रा दीजिए, मुझे केवल चार रोटियां दीजिए। कौन सा सही है निन्यानवे बता दो भैया आप लोग। डी नंबर सही है। अंतिम प्रश्न सेंचुरी की ओर बढ़ते हुए, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सदा बहुवचन में प्रयोग होता है? जूम कर ले रहा हूं, आउट दिख जाए चारों, ठीक है, चारों दिख रहे हैं। अब जवाब दे दो, सौ नंबर अंतिम प्रश्न है। मैं भी खुशी खुशी आपसे विदा लूं। शिशु भक्ति पुस्तक प्राण, तो जवाब बहुत लोगों के आ चुके। प्राण जो है हमेशा बहुवचन में प्रयुक्त होता है। तो दोस्तों सीरीज ये कैसी लगी इसके बारे में कुछ बता दो हमें। मेरी मेहनत कैसी लग रही है, टीम की मेहनत कैसी लग रही है। दूसरी चीज, ग्रुप से जुड़ना है, फेसबुक के टेलीग्राम से जुड़ना है। अगली चीज भैया, ये वीडियो जो आठ सौ की मैं सीरीज चला रहा हूँ, इसको आपको जरूर अपने दोस्तों को चैनल जरूर subscribe करना है, ठीक है। बाकी आप ये समझ जाओ कि जितने भी आपके होंगे, चाहे बीईओ का एग्जाम हो रहा है इसको लेकर टीम उतरेगी टेस्ट सीरीज को लेकर, लोअर मेंस की टेस्ट सीरीज हम लॉन्च करेंगे, ठीक है। अगला चकबंदी लेखपाल भी आने की संभावना है, उसकी भी टेस्ट सीरीज होगी, अन्य भी टेस्ट सीरीज सब कुछ होगी, मटेरियल होगा, सब कुछ होगा। आपको बस जुड़े रहना है टीम Pariksha Plus से। बाकी टेस्ट सीरीज वगैरह आप देख लें, इससे बेस्ट क्वालिटी भी आपको नहीं मिलेगी। तो एक बार फिर मैं रमन मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं, आपसे इजाज़त लेता हूं, विदा होना है, ठीक है। कल फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए लगातार रिवाइज करते रहें, मस्त होकर पढ़ते रहें। धन्यवाद, शुभ रात्रि।